नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Ukpsc के द्वारा जो Upper pcs का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था कल संडे को, उसके सेकंड पेपर की प्रोविजनल आंसर की को हम यहाँ पर देखेंगे। बेसिकली दो एग्जाम हुए थे, जिसमें एक पेपर आपका जनरल स्टडी का था जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे गए, उसकी प्रोविजनल आंसर की हम देख चुके हैं। ये सेकंड पेपर था जो सेकंड शिफ्ट में हुआ था, जिसमें आपके जनरल एप्टीट्यूड के सौ प्रश्न पूछे गए थे। इसकी प्रोविजनल आंसर की को हम यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। कुछ क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मुझे यहाँ पर नहीं मिले, तो अगर आपको उनके सॉल्यूशन पता है तो आप उनके आंसर नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए शुरू करते हैं। ये एक प्रोविजनल आंसर की है, आप इसके साथ अपने आंसर को मैच कर सकते हैं और अपने स्कोर का अंदाजा लगा सकते हैं। चलिए शुरू करेंगे। पहला प्रश्न था, दीपक एक वस्तु को पाँच सौ पचपन में बेचकर ग्यारह प्रतिशत का लाभ कमाता है। यदि वह उस वस्तु को चार सौ पचपन में बेचे तो उसे कितने की हानि होगी या लाभ होगा। ठीक है, अगर वो किसी चीज़ को पाँच सौ पचपन में बेच रहा है, ग्यारह परसेंट का फायदा हो रहा है, यानी उसकी कॉस्ट प्राइस अगर आप निकालेंगे तो कॉस्ट प्राइस निकलेगी पाँच सौ रुपये। ठीक है, और पाँच सौ रुपये की चीज़ को चार सौ पचपन में बेच रहा है तो उसे पैंतालीस रुपये का नुकसान होगा। कहाँ से होगा? कॉस्ट प्राइस के ऊपर होगा, और इसको आप परसेंटेज में कवर करेंगे तो नौ प्रतिशत की उसको हानि होगी। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। दूसरा प्रश्न था, रोहित किसी कार्य को टी घंटों में पूरा कर सकता है, किसी कारणवश डेढ़ घंटे बाद उसने कार्य करना बंद कर दिया, कार्य का अधूरा हिस्सा कितना होगा? अब देखिए, इसके आंसर में मैं श्योर नहीं हूं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इसका होना चाहिए, लेकिन फिर भी आप इसको एक बार जरूर चेक कीजिए। नेक्स्ट है, लुप्त पदों को प्राप्त करें। तो यहां पर कौन सा पद है जो गायब है, आपने उसको बताना था। तो ये तो आसान था, ए के बाद यहां से बी, यहां से सी और यहां पर डी आना था। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। यदि Q का मान यह है, J का मान यह है, T का मान यह है, तो आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना था। अगर आप इन अल्फाबेट के जगह पर इन वैल्यूज को रखेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन बी ट्वेंटी एट। ठीक है, वैल्यूज को रखकर सॉल्व करना है, प्लस माइनस करना है, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, यदि कोई संख्या p इस प्रकार है कि ज़ीरो ग्रेटर देन है p से और p छोटा है एक से, तो कौन सा सही होगा? इस वाले क्वेश्चंस में आपको वैल्यू एज्यूम करनी होती है, मानना पड़ता है। आपको कोई ऐसी वैल्यू सोचनी है जो जीरो से तो बड़ी है और एक से छोटी है, और फिर आपको उसको ऑप्शन में रखकर कंडीशन को सेटिस्फाई करना होता है। अगर हम यहाँ पर p की वैल्यू 0.5 मान लें कि मान लिया जो p है वो 0.5 है, तो ये 0 से बड़ा है। ठीक है, जो 0.5 है ये 0 से बड़ा है और 1 से छोटा है। अब अगर आप 0.5 इस जगह पर रखें तो आप पाएंगे कि जो आपका ऑप्शन ए है यह बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। यहां पर 0.5 रख के अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यही यहां पर सेटिस्फाई करेगा, बाकी कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगी।
आज वरुण का जन्मदिन है, एक वर्ष बाद वो अपनी 12 वर्ष पहले की आयु का दोगुना हो जाएगा, उसकी वर्तमान आयु क्या होगी? इस वाले क्वेश्चन को भी आप ऑप्शन के थ्रू कर सकते हैं, एक्स मानने से अच्छा है आप ऑप्शन के थ्रू कीजिए, ठीक है। मान लीजिए उसकी वर्तमान आयु अभी 25 वर्ष है, ठीक है, 12 साल पहले वो कितने साल का था? 13, और एक साल बाद वो 26 साल का हो जाएगा, ठीक है। तो 12 वर्ष पहले उसकी आयु 13 वर्ष थी, वर्तमान में 25 है और एक साल बाद डबल हो जाएगी, यानी कि कंडीशन सेटिस्फाई, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। सुमित के दादा का भाई हेमंत के पिता का पिता है, सुमित हेमंत से किस कैसे संबंधित है? राइट आंसर होगा उसका चचेरा भाई है, ठीक है। 60 छात्रों को अपना पसंदीदा खेल चुनने के लिए कहा गया। चुने गए विकल्प निम्न में इस प्रकार हैं कि फुटबॉल को 15 ने चुना, क्रिकेट को 12 ने, इसी प्रकार तैराकी, बास्केटबॉल और अन्य खेल कूद को यहाँ पर उन्होंने चुना। आपको प्रश्न पूछा गया कि आपने बताना है फुटबॉल के लिए कितना कोण होगा। अब देखिए जो पूरा कोण होता है, पूरा एंगल होता है किसी चीज का, वो कितना होता है? 360 डिग्री का। यहां पर टोटल स्टूडेंट कितने हैं? 60 स्टूडेंट हैं, यानी एक स्टूडेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो 360 को आप 60 से डिवाइड देंगे, एक स्टूडेंट की वैल्यू हो जाएगी 6 डिग्री, ठीक है। और फुटबॉल खेलने वाले कितने हैं यहां पर? 15, तो 15 फुटबॉल खेलने वाले हैं और एक की वैल्यू 6 है, तो 15 की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 90 इसका सही आंसर होगा। एक बक्से में 180 रुपए को एक रुपए के सिक्के, 50 पैसे और 25 पैसे के सिक्के में जमा किया गया है। आपको बताना है सिक्कों का अनुपात आपको दिया गया है 2, 3 और 4 इनका अनुपात है। आपको 50 पैसे के सिक्कों की संख्या बतानी है, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन इस तरीके से होते हैं। मान लीजिए आप इन्हीं को मान लीजिए कि ये सिक्कों की वैल्यू है, तो अगर मेरे पास एक रुपए के दो सिक्के हैं तो कितने रुपए हो गए? 2 रुपए, ठीक है। 50 पैसे के 3 सिक्के हैं यानी मेरे पास 1.5 रुपए हो गया, और 25 पैसे के 4 सिक्के हैं यानी मेरे पास 1 रुपए हो गया। अब आप इन सबको जोड़ दीजिए, 2 रुपए और 1.5 रुपए हो गया 3.5 रुपए और 1 हो गया 4.5 रुपए, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग 4.5 रुपए मेरे पास हैं, लेकिन आंसर क्वेश्चन में मुझे 180 रुपए दिया गया है। तो इन ये जो 180 है इसको हम भाग करेंगे 4.5 रुपए से, ठीक है। तो एक की वैल्यू निकल जाएगी, यहाँ पर एक की वैल्यू आ जाएगी 40, ठीक है। एक पॉइंट की वैल्यू 40 आ जाएगी और यहाँ पर हमें 50 पैसे पूछ रहा है तो 50 की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 3। तो एक की वैल्यू 40 है, 40 इंटू तीन एक सौ बीस आपका इसका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है।
यदि 1979 में क्रिसमस दिवस मंगलवार को मनाया गया, निम्नलिखित में से किस वर्ष वह पुनः पुनः उसी दिन मनाया गया था? अब देखिए 1979 में जो क्रिसमस है वो मंगलवार को है, लेकिन जो अगला साल है 1980 वो क्या है, एक लीप ईयर है। हम जानते हैं जब नॉर्मल साल होता है तो एक दिन आगे बढ़ जाता है कि 1979 में मंगलवार था तो 80 में क्या हो जाएगा, बुधवार हो जाएगा। लेकिन 80 क्या है, लीप ईयर है, तो दो दिन आगे बढ़ जाएंगे। 80 में गुरुवार हो जाएगा, फिर एक दिन, फिर एक दिन, फिर लीप लीप ईयर आएगा 84, ठीक है, जो 80 में आया उसके बाद फिर से लीप ईयर आता है 84 में, और ये डायरेक्ट दो दिन आगे बढ़ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है 10वें का, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं करा रहा हूँ, मैं आपको जल्दी से शॉर्ट में आंसर उसके सॉल्यूशन करने का तरीका बता रहा हूँ, आप उसको करके देख सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन में आपको जो सॉल्यूशन करने का तरीका मैंने बताया वो नहीं समझ में आता, आप कमेंट करके बता सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको डिटेल सॉल्यूशन में बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको आंसर और किस तरीके से आपको उसको सॉल्व करना है उसका बता रहा हूँ। पूरा एग्जैक्ट सॉल्व करके अगर मैं बताऊँ तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट था, यदि एक भिन्न के अंश और हर दोनों से पांच घटाया जाए तो एक बटा दो हो जाता है, और यदि यदि दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो दो बटा तीन हो जाता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको ऑप्शन के थ्रू करने चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं ऑप्शन सीधा डी को अगर हम लेके चले, क्योंकि अगर मैं यहां से पाँच पाँच घटा दूं तो ये पाँच, ये आपका नौ बटे चौदह हो जाएगा, तो एक बटे दो तो ये बन नहीं रहा, ठीक है। पाँच बटे नौ में से अगर मैं दोनों जगह पाँच पाँच घटा दूं तो ये तो खराब हो जाएगा, ये तो बनेगा ही नहीं कैसे भी करके। यहाँ से भी अगर मैं पाँच पाँच घटा दूं तो ये दस बटे बारह बन रहा है, तो ये भी नहीं बन सकता। अब क्या देखते हैं, इसमें दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं। बारह बटे उन्नीस में से दोनों में से अगर पाँच पाँच घटा दें तो ये आपका सात बटे चौदह बन जाएगा, यानी एक बटे दो। सही बन गया, पहली कंडीशन सेटिस्फाई। दूसरी बात उसने कहा कि अगर मैं उसमें दो जोड़ दूं तो 12 में दो जोड़ देंगे 14 और 19 में दो जोड़ देंगे 21, अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये दो बटा तीन हो जाएगा, तो ये भी सेटिस्फाई, यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, यदि किस एक निश्चित कूट भाषा में जी आर ए एस पी को बी एम वी एन के लिखा गया है तो सी आर ए एन ई को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए यहां पर क्या पैटर्न इसने अपनाया है कि जी के पीछे आपको चलना है, जी के पीछे चार शब्द छोड़कर आपका बी आता है, यानी कि पांचवां शब्द बी है। आर के पीछे से पांचवां शब्द आपका वी आ, एम आ जाता है, ठीक है। ए के पीछे से पांचवां शब्द आपको चुनना था, तो सी के आपको पीछे से चलना है, बी ए और ऐसे में पांचवां शब्द उठाना है। तो इस प्रकार अगर आप देखेंगे ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
यदि किताब को घड़ी, घड़ी को बस्ता, बस्ते को शब्दकोश, शब्दकोश को खिड़की कहा जाता है तो किताब उठाने में किसका प्रयोग होगा? सबसे पहले आपको देखना है कि किताब उठाने में किसका प्रयोग होता है। किताब उठाने में बस्ते का प्रयोग होता है और बस्ते को शब्दकोश कहा गया है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, यदि यहां पर फिर से वही क्वेश्चन आपको वैल्यू पुट करनी है कि माइनस का अर्थ प्लस है, प्लस का तात्पर्य गुणा है, और भाग का तात्पर्य माइनस से है और गुणा का तात्पर्य प्लस से है, तो आपको इक्वेशन पे इनको रखना है, 36 आंसर आ जाएगा। एक साइकिल सवार उत्तर दिशा में 30 किलोमीटर चलता है, फिर पूर्व दिशा में मुड़कर 40 किलोमीटर जाता है, पुनः दाहिनी ओर मुड़कर 20 किलोमीटर चलता है। आपको बताना है फिर उसके बाद वो 40 किलोमीटर दाहिनी तरफ आता है, वो शुरुआत से कितनी दूरी पर है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको इस तरीके से मैप बनाना तो है, नॉर्थ साउथ वेस्ट और ईस्ट। शुरुआत में वो 30 किलोमीटर गया उत्तर में, तो इधर आ गया आपका 30, फिर इधर गया 40 किलोमीटर, ठीक है, फिर नीचे को आया 20 किलोमीटर आया, जबकि ऊपर 30 गया था, नीचे आया 20, ठीक है, और फिर इधर 40 आ गया, तो वो यहां पर खड़ा है, यानी कि यहां से वो 10 किलोमीटर की दूरी पर है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। 33 छात्रों की कक्षा में 20 छात्र क्रिकेट खेलते हैं, 35 फुटबॉल और 18 वॉलीबॉल खेलते हैं। इसी प्रकार आपको पूरे नंबर दिए गए कि 15 खिलाड़ी जो हैं वो क्रिकेट और फुटबॉल दोनों खेलते हैं, 12 खिलाड़ी फुटबॉल और वॉलीबॉल दोनों खेलते हैं। आपको ये बताना था कि कितने खिलाड़ी ऐसे हैं जो तीनों खेल खेलते हैं। तो इस प्रकार का क्वेश्चन में आपको जो अलग-अलग खिलाड़ी हैं कि जो 20 क्रिकेट हैं, इन सबको जोड़ना है, ठीक है, और माइनस करना है जो दोनों खेल खेलते हैं, और प्लस करके आपको इसकी वैल्यू निकाल देनी है, ठीक है। तो इसको अगर आप सॉल्व करेंगे, सॉल्यूशन काफ़ी बड़ा है इसका, वेन डायग्राम की मदद से ये सॉल्व होगा। वेन डायग्राम इसका इस तरीके से बनेगा, तो आप इसको बनाकर एक बार ज़रूर सॉल्व कीजिएगा। यहाँ पर आपके क्रिकेट के आ जाएंगे, यहाँ पर दोनों खेल खेलने वाले, और यहाँ पर आ जाएंगे तीनों खेल खेलने वाले, ठीक है। तो वेन डायग्राम के माध्यम से ये सॉल्व होगा। सॉल्व करके इसको, इसका जो आंसर निकला वो था ऑप्शन सी, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, ठीक है। मोहन एक व्यक्ति की तरफ इशारा करके एक, एक स्त्री से कहता है कि उसकी मां तुम्हारे पिता की एकमात्र पुत्री है। वह स्त्री उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है? तो अगर आप इसको देखेंगे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यहां पे, ठीक है। यदि 246 गुणा दो बराबर छः है, 870 गुणा तीन बराबर ग्यारह है, तो 735 गुणा पाँच का मान क्या होगा? यहां पर बेसिकली 2 से आपको 246 को भाग दे देना है, भाग देंगे 123 आएगा, तीनों को जोड़ दो 6 आ जाएगा। उसी प्रकार 3 से 870 को भाग देना है, 3 से अगर आप 870 को भाग देंगे तो आपका यहाँ पर 290 आ जाएगा, 290 के अगर आप सारी संख्याएं जोड़ दें 11 बन जाएगा। उसी प्रकार 735 को 5 से भाग दीजिए एक सौ सैंतालीस आएगा, सात एक सौ सैंतालीस के तीनों नंबर को जोड़ दीजिए 12 बन जाएगा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है।
सत्यता और असत्यता गुण होते हैं, ये कथन के गुण होते हैं, ठीक है। विषम को चुनना था, तो देखिए चंद्रमा और ग्रह, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, क्योंकि देखिए आकाश में तारे होते हैं, स्टेडियम में खिलाड़ी होते हैं, विश्वविद्यालयों में विद्यार्थी होते हैं, चंद्रमा चंद्रमा में ग्रह नहीं होते, चंद्रमा खुद एक उपग्रह है, ठीक है। विलुप्त पद को ज्ञात करना था यहाँ पर, तो इसका आंसर भी आप आसानी से निकाल देते हैं। देखिए अगर हम सेकंड वाले नंबर को देखें, पाँच से सात, सात से नौ, सात नौ से ग्यारह, ग्यारह से तेरह और तेरह से पंद्रह, तो आखिर में पंद्रह आएगा यहाँ पर, ठीक है। पंद्रह हमारा दो में है, फिर हमें पहली वाली को देखना है, दो में पाँच जोड़ा सात, फिर जोड़ा पाँच, सात में पाँच जोड़ा चौदह, चौदह में फिर आपने नौ जोड़ दिया तेईस, तेईस के बाद आपने ग्यारह जोड़ दिया चौंतीस, और चौंतीस के बाद आप तेरह जोड़ देंगे तो ये आपका सैंतालीस आ जाएगा, ठीक है। कौन सा समूह से संबंधित नहीं है, तो तीन सौ सैंतीस इसका आंसर होगा। X का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए जिससे कि संख्या, पूरी संख्या आपको दी गई है और x का मान आपको बताना है जिससे ये संख्या आठ से विभाज्य हो जाए। देखिए आठ से विभाज्य होने की जो कंडीशन होती है, कोई भी संख्या आठ से विभाजित तब होगी जब उसकी आखिरी की तीन संख्याएं भी आठ से विभाजित हो। इसकी आखिरी की तीन संख्याएं क्या हैं, एट एक्स फोर। एक्स का मान अगर मैं न्यूनतम, क्योंकि न्यूनतम पूछ रहा है, अगर मैं टू रखूं यहां पर तो क्या 824 8 से विभाजित हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन ए दो इसका सही आंसर है, ठीक है। यदि संख्या ए बराबर आपको पूरी संख्या दी गई है, तीन की पावर बी से डिवाइडेड है, तो बी का मैक्सिमम मान आपने बताना था। राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी आठ इसका सही उत्तर है। जब किसी संख्या को सात से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन प्राप्त होता है। ग्यारह और सौ के बीच आने वाली इस प्रकार की कुल कितनी संभावित संख्याएं हैं, तो इसको आप डायरेक्टली आसानी से कैलकुलेट करके भी निकाल सकते हैं क्योंकि कम संख्या है, ग्यारह से सौ के बीच पूछ रहा है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बी बारह इसका सही आंसर है। छब्बीस का आंसर मुझे नहीं मिला, इसको आपको सॉल्व करके देखना होगा। अगर आपने इसको सॉल्व किया है, आंसर निकला है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि सीबीए बराबर सीसीए है और सीबीए प्लस सीसीए बराबर एसीडी है, एबीसीडी का मान अगर अंकों में है, अलग अलग अंक हैं, डी का मान शून्य आपको दिया गया है, ए का मान बताना था, सही आंसर है यहां पर ऑप्शन सी पांच इसका सही उत्तर है। अब देखिए निकला कैसे, आपको जो कंडीशन दी है वो इस तरीके की कंडीशन दी है कि सीबीए प्लस करके सीसीए से, ठीक है, सीसीए होगा आपका आ रहा है एसीडी, ये आ रहा है, ठीक है। आपको पता है डी का मान कितना है, डी का मान जीरो है, तो ये ए और ये ए इन दोनों को जोड़कर जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप यहां पर देखें, अगर मैं कंडीशन को ऐसे में रख लूं ए प्लस ए बराबर जीरो, यानी टू ए की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। अब आप ऑप्शन से अगर उठाएं जीरो आप ले नहीं सकते क्योंकि जीरो डी है और चारों संख्याएं अलग अलग है, तो जीरो तो होगा नहीं। चार को अगर मैं यहां पे रखूं तो चार दूनी आठ बनता है, जीरो नहीं बनता। पांच को रखूंगा, पांच दूनी दस बन जाएगा, यानी जीरो आखिर में आ जाएगा, तो पांच इसका सही आंसर है।
आप एक भर्ती प्रबंधक के रूप में एक मेहनती नवयुवक मयंक, जिसको धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलने में समस्या है, का साक्षात्कार ले रहे हैं। यदि आपकी कंपनी में रिक्त पद हैं तो आप निम्नलिखित विकल्पों में से किसका चुनाव करेंगे? तो इसका आंसर जो प्रॉपर आंसर है वो तो आयोग ही बता सकता है, लेकिन जो सबसे रिलेटिव और सबसे बेहतर अच्छा आंसर यहाँ पे था तो वो लगता है यहाँ पे ऑप्शन बी, ठीक है, कि मैं उसे उत्पादन या वित्त की नौकरी पर रखूंगा जहां पे धारा प्रवाह अंग्रेजी की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, दी गई दो संख्याओं में से प्रत्येक छोटी संख्या का आधा घटाया गया, परिणाम संख्याओं में यदि बड़ी संख्या छोटी संख्या से तीन गुना बड़ी हो तो दो संख्याओं का अनुपात क्या होगा। इस तरीके के क्वेश्चन भी आपको ऑप्शन के माध्यम से करने चाहिए। कोई सी भी दो संख्याएं मान लीजिए, जैसे कि मैं अगर मान लेता हूं कि छः और चार, ये दो संख्याएं मैं मान लेता हूं, ठीक है। उसने कहा छोटी संख्या को आधी कर दो, छोटी संख्या को आधी अगर कर दे तो छः और दो बन जाता है, और ऐसा करने के बाद बड़ी संख्या छोटी संख्या का तीन गुना हो जाती है, तो ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है। इन दोनों का अनुपात अगर मैं देखूं, छः और चार जो मैंने संख्याएं मानी, इन दोनों का अनुपात निकलता है तीन अनुपात दो, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका विद्यालय अपने आपको यहाँ पर एक कथन दिया गया और इसके आधार पर आपको बताना है, ठीक है, कि कौन सी अवधारणाएं सही हैं। कथन था कि विद्यालय आ, आने वाले विद्यार्थियों की संख्या में बढ़ोतरी के लिए प्राथमिक विद्यालयों में बच्चों के मध्याह्न भोजन प्रदान करें, ठीक है, ये कथन है। जो इसके अवधारणाएं हैं तो मुझे लगता है यहाँ पर ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, दोनों अवधारणाएं इसमें निहित है, ठीक है। ये बेसिकली यहाँ पर ये आपको देखना होता है कि ये जो कथन कहा गया है क्या सोचकर कहा गया है। तो कथन में ही ये कहा गया है कि संख्या में बढ़ोतरी के लिए आपको मिड डे मील शुरू करना होगा और दोनों इसी से संबंधित हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में तालिका आपको बताई गई है, पूरे महीने का खर्च बताया गया है, उसके आधार पर आपसे एक प्रश्न पूछा गया। प्रश्न यहां पर यह पूछा गया पूरा खर्च है कि यदि आप इनको अगर दंड में चित्र का द्वारा दर्शाया जाता है तो दंड में किराए का भाग कितना होगा, ठीक है। तो परसेंटेज आपने बताना है किराए का, सबको जोड़ दीजिए, ठीक है। मान लीजिए सबको जोड़ने के बाद आपका जो भी नंबर बनता है और किराया का कितना है अठारह सौ, बस आपको इतना देखना है कि ये अठारह सौ उस टोटल का कितना परसेंट है, और अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो इक्वेशन आ जाएगा आपका आंसर उन्नीस दशमलव पच्चीस। चार आकृतियां आपने बतानी थी कि कौन सी आकृति सही है, सही आंसर है इसका ऑप्शन डी। निम्नलिखित जानकारी के आधार पर आपने बताना है कितनी लड़कियां लंबी हैं। सही आंसर जो इसका है वो है यहां पर ऑप्शन ए, जीरो इसका सही आंसर होगा। अब देखिए तीन कंडीशन आपको बताई गई थी, तीनों अगर आप यहाँ पे अच्छे से देखेंगे तो ये आपकी पूरी टेबल भर जाएगी। कैसे, देखिए सबसे पहले बीच वाले पॉइंट को अगर आप देखें कि 40% बच्चे लड़कियां हैं, ठीक है, लड़कियां कितनी हैं कुल चौंसठ, और ये टोटल का 40% है, तो अगर 40% चौंसठ है तो पूरा कितना होगा, पूरा होगा 160। तो टोटल बच्चे 160 हैं, जिसमें से चौंसठ लड़कियां हैं, तो लड़के कितने बचे, आप लड़के निकाल देंगे, यहां पर लड़के बचे 96, ठीक है। इस तरीके से आप इनको निकाल सकते हैं। दूसरा कंडीशन उसने कहा कि आधे बच्चे या तो लंबे हैं या तो छोटे हैं, तो आधे यानी कि 160 में से 80 बच्चे छोटे और लंबे हैं, 60 तो छोटे हैं यानी 20 बच्चे आपके लंबे हुए, ठीक है, 20 लड़के लंबे हैं, 20 टोटल ही हैं, तो लड़कियों के लिए कितना बचा यहां पर, जीरो बचा, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। दिए गए गए दंड आलेख के आधार पर बताएं 1960 से 90 के चित्रपट थिएटरों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो 1960 में कितने थे, 1990 में कितने हैं, दोनों को माइनस करना था और आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो 940% की यहां पर वृद्धि हुई है। निम्न यहां पर आपने बताना था कि आपको फिर से दो ग्रा, ग्राफ यहां पर बताए गए हैं, दो बार चित्र दिए गए हैं। आपको पूछ रहा है कि मुंबई में जो 90% पुरुष साक्षर हैं, अगर जो पूरी पुरुष संख्या है 55%, साढ़े बारह हजार में से 55% पुरुष हैं और पुरुषों में 90% साक्षरता है, दिल्ली में 80% महिलाएं साक्षरता हैं, तो आपको एक अनुपात बताना है मुंबई में निरक्षर पुरुषों की और दिल्ली में निरक्षर महिलाओं की। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे, इसकी वैल्यू यहां से निकालकर कि टोटल साढ़े बारह हज़ार है, पचपन हज़ार पुरुष हैं, यानी कि लगभग साढ़े छः हज़ार आठ सौ के करीब पुरुष हैं और छः हज़ार आठ सौ में से दस परसेंट पुरुष जो है वो अनपढ़ हैं। तो ऐसे आप वैल्यू निकालेंगे, इसी प्रकार महिलाओं की निकालेंगे, दोनों को भाग देंगे तो आपका आंसर यहाँ पर 0.89 आएगा। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। नीचे दर्शाए गए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो आपको यहां पर बताना है प्रश्नवाचक चिन्ह के आधार पर, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी आर आई जे इसका सही आंसर होगा, ठीक है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 21वें अक्षर और बाएं से 16वें अक्षर के बीच में कौन सा अक्षर होगा। अब देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में अगर आप दाएं से 21वां अक्षर देखें तो दाएं से 21वें नंबर पे आता है एफ, ठीक है। बाएं से 16वें नंबर के अगर अक्षर को देखें तो बाएं से 16वें पे आता है पी, ठीक है। इन दोनों के बिल्कुल मिडिल में आपने बताना था, तो एफ और पी के बीच में आपके पूरे 9 अल्फाबेट्स आते हैं, ठीक है। तो आपको बिल्कुल मिडिल वाला बताना है जो कि है के, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही है। ये सभी के सभी एफ और पी के बीच में आते हैं, लेकिन सबसे बीच में कौन है, के इसका सही आंसर है। 38 वाला क्वेश्चन का आंसर आप इसको बताना, क्योंकि काफ़ी सारे इसमें वो लगाने पड़ते हैं, ट्रिक वगैरह लगानी होती हैं, पैटर्न इसके देखने होते हैं, तो इसका आंसर मैंने सॉल्व नहीं किया।
यदि एक कूट भाषा में आपको बताया गया है कि नंबर्स को किस सिंबल से डिनोट किया गया है, आपको बताना था कि इन दोनों का योग किसके बराबर होगा, तो आपको डायरेक्टली बस इनकी वैल्यू यहां पर पुट करनी थी और वैल्यू पुट करके आपका आंसर यहां से निकल जाएगा। ठीक है, तो आप वैल्यू पुट करना, आपका आंसर यहां से निकल जाएगा। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है हमारे 39 वाले का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, यदि 1988 में स्वतंत्रता दिवस बुधवार को मनाया गया तो 1989 में यह किस दिन मनाया जाएगा? तो देखिए मैंने आपको ऊपर भी कहा, अगर आपको सीधा एक साल आगे जाना है, अगर वो लीप ईयर नहीं है सामने वाला तो एक ही दिन आगे बढ़ेगा। ठीक है, बुधवार से आपका बृहस्पतिवार हो जाएगा। अगर 1989 लीप ईयर होता तो ये आपका बुधवार से शुक्रवार हो जाता। ठीक है, दो दिन आगे बढ़ जाता, क्योंकि लीप ईयर नहीं है तो बृहस्पतिवार इसका आंसर है। किसी निश्चित कूट भाषा में बेक को 5796 लिखा गया, फायर को ये लिखा गया, आपको पूछा गया कि फियर को क्या लिखा जाएगा। फियर को यहां पर क्या लिखा जाएगा? देखिए बी की वैल्यू क्या है, 5 है, हमको यहां पर फियर है। एफ के लिए क्या लिखा जा रहा है, एफ के लिए 3 लिखा गया है, ई के लिए यहां पर 6 लिखा गया है, ए के लिए यहां पर आप देखेंगे तो ए के लिए 7 लिखा गया है और आर के लिए 4 लिखा गया है। ये हमारा राइट आंसर होगा। यदि छा-, छात्रों की कुल संख्या 3000 हो तो ए और बी का मिलाकर छात्रों की संख्या आपने बतानी थी। टोटल संख्या कितनी है बच्चों की, 3000 है। ए और बी यानी कि 32% आपने निकालना था, आप इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर निकल जाएगा। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी 960। यदि 256 की कूट भाषा यू आर गुड है, 637 की कूट भाषा वी आर बैड है, 358 की कूट भाषा गुड एंड बैड है, तो एंड की कूट भाषा क्या है, एंड के लिए किस नंबर का इस्तेमाल किया गया है? राइट आंसर जो यहां पर होगा वो है आपका 43 का ऑप्शन सी। ठीक है, एंड के लिए 8 यहां पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट है आपको यहां पर विलुप्त संख्या की पहचान करनी है। तो देखिए यहां पर क्या किया गया है, एक को 3 गुना किया गया, एक बढ़ा दिया। ठीक है, 22 को 3 गुना किया, एक बढ़ा दिया, 5 को 3 गुना किया, एक बढ़ा दिया। ठीक है, 5 दिया 15 किया, 16 कर दिया। इसी प्रकार 3 को भी आप 3 गुना बढ़ा देंगे, ठीक है, 3 को भी आप 4 गुना बढ़ा देंगे, यहाँ 3 गुना बढ़ा देंगे 9 और 1 बढ़ा देंगे फिर 10। ठीक है, हर जगह वही हुआ ना, आपको 22 को भी 3 गुना किया, 22 तिया छियासठ, एक बढ़ा दिया 67, 5 तिया 15, एक बढ़ा दिया 16, 3 तिया 9, एक बढ़ा देंगे 10। ठीक है, दी गई भिन्नों को घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है, तो अगर आप इनको सॉल्व करेंगे, आप इसकी वैल्यू निकालेंगे तो राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, इसका सही आंसर है। ठीक है, खाली आपने इनको घटते हुए क्रम में लगाना था।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से लुप्त अक्षर की पहचान यहां पर आपने करनी है। तो लुप्त अक्षर की यहां पर अगर हम पहचान करेंगे तो 46 का जो आंसर आपका बनेगा ये बनेगा ऑप्शन डी, क्यू इसका सही आंसर होगा। ठीक है, आप इनको यहां पर एक बार जो इंग्लिश अल्फाबेट वर्णमाला के अंदर जो इनके नंबर हैं, जैसे बी का नंबर दो है, ठीक है, इस तरीके से अगर आप इनको नंबर्स में लिखें उसके बाद आसानी से आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, दो गोलों जिनकी त्रिज्याएं एक अनुपात दो में हैं के आयतन का अनुपात क्या होगा। देखिए जो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है वो क्या होता है, गोले का आयतन कितना होता है, four upon three pi r cube होता है। ठीक है, ये तो दोनों में कॉमन होगा। अनु रेडियस जो होती है, अगर आप रेडियस देखें तो वो तीन गुना हो रही है, तो वॉल्यूम इसका रेडियस का तीन गुना हो जाएगा, एक का तो एक ही रहेगा, दो का तीन हो जाएगा, यानी आठ इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। निम्नलिखित चार शब्दों में से किसी तीन किसी एक प्रकार से समान हैं, एक समूह बनाते हैं, कौन सा एक उस समूह का सदस्य नहीं है? सही आंसर गीदड़ होना चाहिए, गीदड़ मांसाहारी है, बाकी आपके शाकाहारी हैं। नीचे दिए गए घन में से आपने बताना था कि चार के अपोजिट में क्या होगा, तो चार के अपोजिट में होगा आपका क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर होगा सी, चार के अपोजिट में आपका एक होगा। ठीक है, सही आंसर है। आपको नीचे आंकड़े दिए गए तीन वर्ग में जिसमें ए बी सी हैं, आपको पूछा गया कि बी से संबंधित अवयवों का प्रतिशत कितना है, तो टोटल कितने हैं उसमें से बी के कितने हैं, इसको आपको निकालना था। टोटल ये तीस हैं, उनमें से बी के कितने हैं, तो बी को आपको काउंट करना था और उसका परसेंटेज आपने निकाल देना है। बीस इसका आंसर है। ठीक है, बीस प्रतिशत। नीचे दिए गए चित्रों में वर्गों की संख्या आपने बतानी थी, तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। इसका सॉल्यूशन मैंने नहीं किया, काफ़ी लंबा था, इसमें भी काफ़ी काउंटिंग वगैरह थी। नेक्स्ट है, एक लड़का वर्षा के मौसम में स्कूल जाते हुए एक कदम आगे बढ़ाता है और दो उसे दो कदम पीछे की ओर लेने पड़ते हैं, वह अपने स्कूल कैसे पहुंच सकता है? अब देखिए, वो अगर वो स्कूल की तरफ जाएगा, एक कदम स्कूल की तरफ बढ़ाता है, दो कदम पीछे यानी घर की तरफ आता है, तो ऐसे तो वो घर पहुंच जाएगा। ठीक है, क्योंकि एक कदम स्कूल की तरफ जा रहा है, दो कदम पीछे की ओर जा रहा है, घर की ओर जा रहा है, तो उसे घर की ओर मुंह करते हुए चलना चाहिए ताकि वो घर की तरफ दो एक कदम बढ़ाए और स्कूल की तरफ दो कदम पीछे चले। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए और बताइए कौन ज्यामिति का अध्ययन नहीं कर रहा। तो ज्योमेट्री को कौन नहीं पढ़ रहा है, ज्यामिति को कौन यहां पर नहीं पढ़ रहा। देखिए सही आंसर कैसे होगा, इसको भी आप एलिमिनेट करते हुए निकाल सकते हैं। सबसे पहले आ रहा है यहां पर कि ज्यामिति का अध्ययन कौन-कौन कर रहे हैं। रोशन और मोहन ज्यामिति का अध्ययन कर रहे हैं, तो मोहन इसका आंसर नहीं होगा, रोशन इसका आंसर नहीं होगा। रोहन और रोशन रसायन विज्ञान और ज्यामिति का अध्ययन कर रहे हैं, यानी कि जो रोहन है ये भी ज्यामिति के बारे में पढ़ रहा है। सही आंसर हो जाएगा सोहन।
नेक्स्ट है, नीचे फिर से इक्वेशन थी, आपको यहाँ पर वैल्यू को पुट करना था। काफ़ी लंबा ये क्वेश्चन था, तो आपको इसका एग्जाम में छोड़ना ही सबसे ज़्यादा अच्छे था कि अगर आप इस प्रश्न को छोड़ दें, क्योंकि बहुत लेंथी ये क्वेश्चन था। आपको ये सारी वैल्यूज़ यहाँ पर पुट करनी थी और उसके बाद देखना था कि कहाँ पर इक्वेशन सेटिस्फाई हो रहा है। इसका जो राइट आंसर है 54 का, ये है ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है। सात लड़कों के एक समूह में राम श्याम से बड़ा है लेकिन मनोहर से छोटा है, इस तरीके से पूरा क्वेश्चन था। आपको बताना था कि इन सात लड़कों में से सबसे बड़ा कौन है। तो देखिए राम और श्याम तो बड़े नहीं हैं, दिनेश के बारे में कोई जानकारी नहीं है और विवेक के बारे में भी प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पाती है। ठीक है, तो इन दोनों में से इसका कुछ आंसर है, मेरे अकॉर्डिंग विवेक यहाँ पे सही होना चाहिए। यदि एक विशेष भाषा में रिमोट को R O T E M E से कूट किया जाता है तो P N I I C C को क्या लिखा जाएगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, केवल वर्ड्स को इसने आगे पीछे रिमूव किया है, बस आपको ऐसा ही देखना है कि अगर इस वर्ड्स को यहाँ पर आर को इसने आर रहने दिया है तो पी को आप पी रहने दीजिए, इस ई को कहाँ लेकर गया है, इस प्रकार से आपको इसको स्विच करना है जैसे उसने रिमोट को किया, आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, लुप्त संख्या को ज्ञात करें, तो जो इसका आंसर मेरा निकला तो देखिए पाँच चक्को बीस, एक कम कर दो उन्नीस, पाँच छक्के तीस, एक कम कर दो उनतीस, इसी प्रकार छः सत्ते बयालीस, एक कम कर दो इकतालीस। किसी कक्षा में कुछ बेंचें हैं, यदि छात्र चार छात्र एक बेंच में बैठते हैं तो तीन बेंच खाली रह जाती हैं और यदि तीन छात्र प्रत्येक बेंच पर बैठते हैं तो तीन छात्र खड़े रह जाते हैं। कक्षा में छात्रों की संख्या बताइए। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको ऑप्शन के माध्यम से करने चाहिए। अगर आप ऑप्शन में मान के चलें कि कक्षा में छात्रों की संख्या 48 है तब आप इसको सॉल्व करें, आपका आंसर यहां से सेटिस्फाई कर जाएगा। ठीक है, तो इस वाले का आंसर है ऑप्शन बी। ए और बी किसी कार्य को 15 और 10 दिन में करते हैं, उन्होंने साथ मिलकर कार्य करना शुरू किया, तीन दिन के बाद ए ने काम को छोड़ दिया, शेष काम बी ने कितने दिन में करेगा। देखिए एक काम ए को करता, ए करता है पंद्रह दिन में, बी करता है दस दिन में। एफिशिएंसी अगर आप इनकी निकाल देंगे तो ए की एफिशिएंसी आ जाएगी दो और बी की आ जाएगी तीन। ठीक है, तो ए की एफिशिएंसी कितनी निकली है दो, बी की कितनी निकली है तीन। दोनों ने मिलकर कितने दिन काम किया, तीन दिन काम किया, तो तीन और दो यानी पाँच तिया पंद्रह, तीनों ने मिलकर पंद्रह यूनिट काम कर लिया। टोटल काम कितना है थर्टी टोटल काम है, बचा कितना है पंद्रह, जो कौन करेगा बी करेगा। बी की एफिशिएंसी हमने कितनी निकाली थी तीन, माइनस आप इसको भाग देंगे पांच, इसका आंसर हो जाएगा। तीन टन प्रति ट्रक प्रतिदिन के हिसाब से तीस दिनों के में कितने ट्रक 540 टन का सामान धो देंगे। अब देखिए मुझे 30 दिन में 540 टन का सामान धोना है, यानी कि मुझे एक दिन में 18 टन का सामान धोना पड़ेगा। ठीक है, एक ट्रक जो है वो एक दिन में तीन टन ढोता है, तो मुझे कितने ट्रक चाहिए जो 18 टन धो दें, मुझे चाहिए 6 ट्रक। ठीक है, तो 6 ट्रकों की मदद से ये काम हो जाएगा।
प्रथम 11 प्राकृतिक संख्याओं का समांतर मध्य क्या होगा? तो शुरुआत की पहली 11 संख्याओं को जो नेचुरल नंबर से उनको जोड़ना था और उनका आपको माध्य निकालना था। राइट आंसर है ऑप्शन डी। यदि 38 बराबर पंद्रह, अड़तीस प्लस पंद्रह बराबर छियासठ हो, उनतीस प्लस छत्तीस बराबर निन्यानवे हो, तो बयासी प्लस चवालीस कितना होगा? यहां पर क्या किया है, देखिए 8 और 3 11 होता है, 5 और 1 6 होता है, दोनों को गुणा कर दिया छियासठ आ गया। इसी प्रकार अगर आप यहाँ पे करेंगे 8 और 2 10 होता है, 4 और 4 8 होता है, दोनों को गुणा कर दो 80 आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार इनका क्रम लगाना था, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। 36 सेंटीमीटर परिमाप की कितनी आयतें खींची जा सकती हैं यदि भुजाएं धनात्मक पूर्णांक सेंटीमीटर में हो? तो 64 का जो आंसर है वो आपका 9 यहां पर आंसर आएगा। ठीक है, एक आदमी दक्षिण की तरफ मुंह करके खड़ा है, वह पहले 135 डिग्री घड़ी की विपरीत दिशा में घूमता है, फिर 180 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमता है, अब उसका मुंह किस तरफ होगा? देखिए शुरुआत में उसका मुंह कहाँ है, शुरुआत में उसका मुंह दक्षिण की तरफ है। ठीक है, वो 135 डिग्री विपरीत दिशा और 180 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमा। अगर आप इन दोनों को माइनस कर दें तो आप पाएंगे 45 डिग्री घड़ी की दिशा में वो घूमा। तो बस आप इसको 45 डिग्री घड़ी की दिशा में अगर घुमा देंगे तो इधर पश्चिम है, घड़ी की दिशा इधर आएगा, तो इधर की साइड ये देख रहा है, यानी पश्चिम दक्षिण की तरफ ये देख रहा है। ठीक है, ऑप्शन डी। एक 6 सेंटीमीटर कोर वाले घन के सभी फलकों को रंग दिया गया है, इसके बाद इसे 1 सेंटीमीटर कोर वाले घनों में काट दिया गया है। कितने घन ऐसे होंगे जिनके कोई भी फलक रंगे नहीं है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी 64 इसका सही आंसर होगा। ठीक है, एक कथन आपको दिया गया है और उसके आधार पर दो निष्कर्ष हैं, आपको बताना है। कथन है कि भाग्य जो है वो बहादुर का साथ देता है, और जो इसके निष्कर्ष निकाले गए कि सफलता के लिए जोखिम जरूरी है और कायर मरने से पहले कई बार मरते हैं। तो सेकंड वाले का तो बिल्कुल ही इससे कोई मिलता जुलता मिल नहीं रहा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर आपको परसेंटेज दिए गए हैं विभिन्न खर्चों का, आपको पूछा गया आयकर का कोण कितना होगा, तो इसको भी आपको उसी प्रकार से कवर करना है। 33% है, इसको इंटू कर देना है पाँच बटे अट्ठारह से। पाँच बटे अट्ठारह आपका आया कहाँ से, तो पाँच बटे अट्ठारह आपका वहीं से आया कि 100% की वैल्यू कितनी है, 360 डिग्री। तो 1% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 360 डिग्री बटे 100। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो 36 यानी कि आप, आपका आ जाएगा 18 और यहाँ पर आ जाएगा 5। ठीक है, तो 1% की वैल्यू कितनी है, पाँच बटे अट्ठारह, और आपको 33% की वैल्यू चाहिए तो 33 से आप इसको गुणा करा देंगे, आंसर आ जाएगा 118.8। श्रृंखला में लुप्त पद आपने यहां पर ज्ञात करना था, तो 69 वाले का जो हमारा आंसर है वो है ऑप्शन ए 15, इसका सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, नीचे दिए गए छायांकित क्षेत्र के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो सत्तरवां प्रश्न, इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्योंकि देखिए आप यहां पे दिया है y बराबर x, यानी कि x और y दोनों बराबर हैं। यहां पर देता है कि x प्लस वाई बराबर चार है, जब दोनों बराबर हैं यानी कि दोनों की वैल्यू क्या होगी, दो दो होगी, तभी तो चार निकलेगा, ठीक है। बस अब आप, आप इन जो वैल्यू है x और y की, दोनों की वैल्यू दो दो इन इक्वेशन में पुट कर दीजिए, जहां पे सेटिस्फाई हो जाए वो सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। यदि नाइन की पावर वन, नाइन की पावर आपकी x है तो नाइन अपॉन थ्री की पावर x की वैल्यू में x का मान कितना होगा? तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे 71 को, इसका आंसर आपका आ जाएगा दो बट्टा तीन, ठीक है। आप वैल्यू पुट करके डायरेक्ट रख सकते हैं, x का मान यहाँ पे डायरेक्ट रख दीजिए, सॉल्व कीजिए, आंसर आ जाएगा। यदि दो संख्याएं हैं b और c, किसी तीसरी संख्या a से 15% और 32% कम है, तो b c से b से संख्या c कितने परसेंट कम है? देखिए दोनों संख्याएं a से कम है तो a को मान लेते हैं 100, ठीक है। जो b है वो a से 15% कम है, यानी कि a से 15% यानी कि जो b है वो 85 है। C जो है वो a से 32%, 100 का 32% कम है, यानी कि जो c है वो 68% है। आपको पूछ रहा है c जो है b से कितना कम है, तो c जो है b से कितना कम है, 17। किससे कम है, b से, और परसेंटेज में पूछ रहा है तो आप इसको सॉल्व करेंगे 20% इसका आंसर आ जाएगा। दी गई पांच संख्याओं में से चार किसी प्रकार से अनुरूप हैं, एक समूह बनाती हैं, कौन सी संख्या समूह में शामिल नहीं है? तो जो यहाँ पे समूह बनाता है तो इसका बहत्तर सही आंसर होगा, ये यहाँ पे शामिल नहीं होता है, ठीक है। बाईस से छब्बीस आता है, चार जुड़ता है, फिर आठ जुड़ता है, फिर बारह जुड़ता है, फिर सोलह जुड़ना था, ये यहाँ पे ज़्यादा जुड़ गया, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किससे जे एन उसी प्रकार संबंधित है जिससे जिस प्रकार ए ई डी एच से। तो आप इन दोनों के वैल्यूज को अगर देखेंगे जो वर्णमाला है इंग्लिश की उसके अकॉर्डिंग, तो आपको जे एन बराबर मिल जाएगा एम क्यू। नेक्स्ट था यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करना था, अगर आप इसको सॉल्व करेंगे पूरी इक्वेशन को तो आपका आंसर आ जाएगा 0.2। किसी घन का आयतन v है, इसके कोरों की कुल लंबाई कितनी होगी? तो इसका जो आंसर है यह है 12v की पावर वन अपॉन थ्री। यहाँ पे आपको एक और इक्वेशन दी गई थी, इसको आपको सॉल्व करना था। पूरी इक्वेशन को अगर आप सॉल्व करते हैं आपका आंसर निकलेगा two P upon three Q, ठीक है। सॉल्व करके आप इसको देखना। 78 इसका आंसर नहीं हो पाया, तो इसका आंसर यदि आप जानते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट है 130 मीटर और 110 मीटर लंबी दो रेलगाड़ी एक दिशा में जा रही हैं। तेजी से जाने वाली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी को एक मिनट में पार कर लेती है, ठीक है। और अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में जाएं तो एक दूसरे को तीन सेकंड में पार कर लेंगी। आपको यहां पर पूछा गया कि दोनों रेलगाड़ियों की जो स्पीड है उसमें क्या अंतर होगा, ठीक है, यानी कि रिलेटिव स्पीड आपको पूछी गई है यहां पर।
कैसे निकालते हैं इसको? तो देखिए रिलेटिव स्पीड पूछी जा रही है, आपकी टोटल डिस्टेंस कितनी है, तो टोटल डिस्टेंस में हम दोनों को जोड़ देंगे, 130 प्लस 110। टाइम कितना है, डिस्टेंस अपॉन टाइम बराबर स्पीड होता है। टाइम कितना है, टाइम है एक मिनट यानी कि 60 सेकेंड बराबर रिलेटिव स्पीड। जब दोनों एक एक ही डायरेक्शन में जा रही होती हैं तो रिलेटिव स्पीड माइनस हो जाती है, यानी कि x माइनस वाई हम इसको कर देंगे। अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो आपका निकलेगा x माइनस वाई बराबर फोर। हमको इसकी वैल्यू नहीं चाहिए कि x की वैल्यू क्या है, y की वैल्यू क्या है, हमें दोनों का अंतर पूछ रहा है, दोनों का अंतर है चार। नेक्स्ट है 10% चक, वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्षों में हजार रुपए तेरह सौ इकतीस रुपए हो जाएंगे। तो इस प्रकार के प्रश्न जो होते हैं आपको जो परसेंटेज है इसी को लेकर करना होता है कि 10% का चक्रवृद्धि ब्याज लग रहा है, यानी कि 10 रुपए से 11 रुपए हो रहे हैं और ये ब्याज 3 साल तक लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको देखेंगे, आपने अकॉर्डिंग मान लिया कि तीन साल को लेकर ये मानते हैं हम इसका आंसर, ठीक है। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो हज़ार रुपये तीन साल में तेरह सौ इकतीस रुपये हो जाएंगे, जो कि कंडीशन सेटिस्फाई कर गया। तो इसको भी आप ऑप्शन के माध्यम से कर सकते थे, ठीक है। तो तीन साल इसका आंसर है। नेक्स्ट है, अब कुछ इंग्लिश के क्वेश्चन है जो आपको यहां से बताने थे। Which word best describe self direct learning? तो सेल्फ डायरेक्ट लर्निंग को कौन सा शब्द है जो अच्छे से समझाता है, उसकी व्याख्या करता है? सही आंसर है active learning. The modern environment according to the author is, जो मॉडर्न एनवायरनमेंट है ऑथर के अकॉर्डिंग वो कैसा है, वो इंस्ट्रक्टिव है, ठीक है। There is a need for self directed learning because it help people to learn more things and learn better, ठीक है। तो ये तीन आपको आंसर याद रखने हैं, पहले का है ऑप्शन ए, दूसरे का बी, तीसरे का बी, ठीक है। Choose the correct word for the phrase government by one person. Government by one person एक व्यक्ति का शासन कहलाता है ऑटोक्रेसी, ठीक है। The Roman expect expected to conquer Carthage, तो इसका आपको पैसिव वॉइस बताना था, राइट आंसर है इसका option C, it was expected by the Romans that they would conquer Carthage, ठीक है। Choose the correct synonym of the word competition. Competition का जो राइट सिनोनिम होगा वो होगा आपका कॉन्टेस्ट, ठीक है। What can be appreciate meaning of the word slumber? Slumber का मीनिंग होता है स्लीप, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अब हिंदी के प्रश्न हैं, किसी राष्ट्र की सभ्यता के मूल्यांकन का आधार क्या है? तो किसी राष्ट्र की सभ्यता के मूल्यांकन का अधिकार है संस्कृति। किसमें घनिष्ठ संबंध है? तो घनिष्ठ संबंध है हमारे किसमें, सभ्यता और संस्कृति में, ऑप्शन बी।
संस्कृति क्या है? तो संस्कृति जो है मानव जीवन को श्रेष्ठ और उन्नत बनाने की साधनाओं का नाम है। मानव जीवन प्रभावित करने में किसका महत्वपूर्ण हाथ रहता है? प्रकृति का महत्वपूर्ण हाथ रहता है, ऑप्शन सी। सांस्कृतिक शब्द में प्रत्यय बताइए, तो सांस्कृतिक शब्द में यहां पर एक इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। ऊपर अपठित गद्यांश था, वहीं से सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो मैं उसी गद्यांश के आंसर आपको यहां पर बता रहा हूं। विरासत शब्द किस श्रेणी का है? तो विरासत शब्द, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा कि ये कौन सी श्रेणी का शब्द है। मेरे अकॉर्डिंग ये शायद विदेशी शब्द होना चाहिए। कौन सा शब्द प्रगति का पर्यायवाची नहीं है? तो प्रगति का पर्यायवाची नहीं होता विभूति। मानव का पर्यायवाची बताइए, तो देखिए मानव का पर्यायवाची होता है मर्त्य, ठीक है। अमर्त्य जो होता है ये देवों का पर्यायवाची होता है, ठीक है। सभ्यता का शब्दार्थ क्या होता है? शब्द सभ्यता का शब्दार्थ होता है जीवन प्रणाली। मूल्यांकन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो मूल्यांकन का संधि विच्छेद होता है मूल्यधन अंकन। महत्वपूर्ण का विपरीत आपने लिखना था, महत्वपूर्ण का विलोम शब्द होता है महत्वहीन। उपयुक्त गद्यांश का आपने उपयुक्त शीर्षक बताना था, तो जो गद्यांश ऊपर दिया गया है इसका शीर्षक है सभ्यता और संस्कृति, ठीक है। कोई भी राष्ट्र किसके बल पर प्रगति के पथ पर अग्रसर होता है? तो सांस्कृतिक धरोहर के जो उसके पथ पर ही वो प्रगति के पथ पर आगे अग्रसर होता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर देखना है, इसका आंसर क्या है? ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ये पूरा वो अपठित गद्यांश था जिससे संबंधित सारे प्रश्न पूछे गए थे, तो जिनका एग्जाम नहीं था वो इस अपठित गद्यांश का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसी से जुड़े हुए ये सारे प्रश्न थे, ठीक है। और अंग्रेजी में भी ये एक जो पैसेज था इसी से रिलेटेड वो क्वेश्चन थे जो हमने देखे। तो फ्रेंड्स ये था अपर पीसीएस का जो सेकंड पेपर था जनरल एप्टीट्यूड का, उसका सॉल्यूशन हमने यहाँ पर देखा। किसी प्रश्न में अगर आपको डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, या कोई ऐसा क्वेश्चन जिसका सॉल्यूशन मैंने जिस तरीके से बताया अगर नहीं निकल रहा तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको उसका डिटेल सॉल्यूशन बता दूंगा कैसे निकला, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नहीं बताया उनके आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं। वैसे भी ये जो एग्ज़ाम था 100 मार्क्स का, ये वाला एग्ज़ाम क्वालिफाइंग नेचर का एग्ज़ाम है, ठीक है। 150 नंबर का ये एग्ज़ाम था, 100 क्वेश्चन इसके अंदर थे, ठीक है। और पहला वाला जो पेपर था उसमें भी आप जानते हैं आज के अखबार में ही आया है कि ढाई लाख लोगों ने पेपर भरा था, लगभग दो लाख छप्पन हज़ार, उनमें से डेढ़ लाख लोगों ने तो पेपर ही नहीं दिया। तो एक लाख यानी कि अट्ठानवे निन्यानवे हज़ार के करीब लोगों ने इसका पेपर दिया है। तो उस हिसाब से अब आगे जाके आप देख सकते हैं कि मेरिट में भी कुछ फ़र्क पड़ेगा। ये एग्ज़ाम जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, काफ़ी लेंथी ये पेपर था, ठीक है। दो घंटे लायक तो ये बिल्कुल भी नहीं था, दो घंटे में आप पूरे सौ क्वेश्चन कर सकें, बहुत लेंथी ये पेपर था, ठीक है।
तो आपका कितना स्कोर रहा पहले पेपर में, दूसरे पेपर में ज़रूर बताएं। साथ ही जो कम्युनिटी में जो पोल है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं, कम्युनिटी में जाकर भी आप अपना पोल में आंसर ज़रूर करें। Thank you friends.